नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आपका हमारे विशेष कार्यक्रम आरोग्यम में बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर भारती बंसल, गायनेकोलॉजिस्ट। आज डॉक्टर भारती से हम ये जानेंगे कि एंटीनेटल क्यों, जो केयर है वो आज के ज़माने में क्यों होती है, क्या इसके फ़ायदे हैं। डॉक्टर भारती, आपका सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। डॉक्टर, आज हम ये जानेंगे कि जो एंटीनेटल केयर है आज के ज़माने में इतनी ज़्यादा क्यों आवश्यक हो गई है, क्या इसके फ़ायदे हैं, हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, एंटीनेटल केयर वाकई में बहुत ज़रूरी है। उसका कारण ये है कि जब आप डॉक्टर से मिलते हैं और उससे अपनी गर्भावस्था के बारे में बात करते हैं तो आपको जानकारियाँ बहुत सारी आपको मिलती हैं। पहली बात तो ये है कि हो सकता है कि आपकी वो पहली विज़िट हो किसी डॉक्टर के पास अपनी ज़िंदगी की, तो आपको क्या-क्या बीमारियाँ इस गर्भावस्था की कॉम्प्लिकेशंस के बारे में तो पता चलता ही है, साथ में आपको कोई मेडिकल प्रॉब्लम्स है जैसे हार्ट डिजीज़ है आपको, या आप उक्त रक्त उच्च रक्तचाप की मरीज़ हैं, या आपको डायबिटीज़ है, या आपको लिवर संबंधित कोई रोग है, या आपको कोई जॉइंट्स की प्रॉब्लम है उसके बारे में, या आपको कोई लंग डिजीज़ है तो उसके बारे में आप, आप जान पाते हैं कि आपको ये प्रॉब्लम्स हैं।
जी।
जब आपके टेस्ट होते हैं नियमित रूप से आप जानकारी नियमित रूप से डॉक्टर से मिलते हैं।
जी। जी।
दूसरी बात, आप एजुकेट होते हैं। एजुकेट मतलब आपको इस बारे में जानकारी मिलती है कि प्रेगनेंसी के दौरान, गर्भावस्था के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या करना चाहिए, आराम करना चाहिए कितना, क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है। बहुत सारे मिथ्स हैं जो हमें जनरल पॉपुलेशन से आपकी दादी, मामी, मम्मी सबसे मिलते हैं, जो कभी-कभी सही होते हैं और कभी-कभी गलत भी होते हैं।
जी।
तो उसके बारे में आपको पता चलता है कि उससे आपका क्या होता है, डर निकलता है प्रेगनेंसी के प्रति।
जी।
प्लस आपको पता चलता है कि प्रेगनेंसी में क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। आपको पता चलता है कि बुखार जो होता है, कभी-कभी बुखार बड़ा जानलेवा होता है प्रेगनेंसी में, तो उसका ध्यान आपको रखना है।
जी बिल्कुल।
प्लस इससे क्या होता है, माता में जो मृत्यु दर होती है वो कम होती है और जो बच्चों में मृत्यु दर होती है वो कम होती है। तो इसमें ये बहुत ज़रूरी है कि हम नियमित रूप से जांच कराएं।
जी।
एक जांच इम्पॉर्टेंट नहीं है, बल्कि बार-बार मिलें डॉक्टर से जब भी वो बुलाती हैं, क्योंकि उससे ये भी पता चलता है कि आज हमारे में पता चला हम बिल्कुल स्वस्थ हैं, एक महीने बाद पता चला कि हमें कोई चीज़ आ रही है, बच्चे की ग्रोथ ठीक नहीं हो रही है, या हमारा बीपी बढ़ रहा है, या हमें डायबिटीज़ हो रही है, या हमें जॉन्डिस हो गया, कुछ हो रहा है, तो वो डॉक्टर पता करेगी और आपको बताएगी आपको आगे क्या करना है।
जी। जी। जी डॉक्टर भारती, हम ये कहें कि पहले के टाइम पे क्या होता था कि जो दाई माँ या फिर उनकी ग्रैंड मदर वगैरह जो होती थी उनको ये बोलती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा काम करो तो नॉर्मल डिलीवरी होगी, लेकिन आज का हम ये रेट देख रहे हैं कि जो सिजेरियन है वो बढ़ता जा रहा है। तो ऐसा क्यों है कि जो लेडीज़ हैं वो अपनी फिजिकल हेल्थ पर ध्यान नहीं दे रही हैं या फिर इसका कुछ और कारण है?
देखिए, इसका एक कह सकते हैं कि चलो फिजिकल एक्टिविटी तो मेरे ख्याल से सभी को करनी चाहिए, व्यायाम करना चाहिए जो भी गर्भावस्था में ज़रूरी है, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो, आपके शिशु को कोई दिक्कत ना हो, तो वो तो आपको करना ही है।
जी।
लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो सब करने से आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। हाँ, नॉर्मल डिलीवरी में आपको जो है सहयोग मिलेगा कि आप अगर ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करती हैं तो नॉर्मल डिलीवरी होने होते वक्त आपको कम तकलीफ होगी, आप उस पीड़ा से आप आसानी से गुजर जाएंगे अगर आप पहले से अपना मन बना के प्रैक्टिस करते हैं, एक्सरसाइजेस करते हैं, सब चीज़ें करते हैं।
जी। जी।
लेकिन इसका ये ये मतलब बिल्कुल नहीं, एक भ्रांति है कि अगर हम काम बहुत करेंगे तो हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी।
जी।
सिजेरियन के अपने बहुत और इंडिकेशंस होते हैं जो करना पड़ता है कभी-कभी हमें, कि जैसे अब प्लेसेंटा प्रीविया है, प्लेसेंटा नीचे है, तो कैसे नॉर्मल डिलीवरी कराएं।
जी।
किसी को इतना उच्च रक्तचाप हो गया कि उसका ब्लड टूटने लगा, प्लेटलेट्स कम होने लगी, चीज़ें कम होने लगी, तो हमें लग रहा है कि अब ये इतनी बुरी हालत में चली जाएगी कि ये इसकी डेथ हो सकती है, बच्चे की मृत्यु हो सकती है, तो कभी-कभी हमें उसकी वजह से सिजेरियन करना पड़ जाता है। पहले ज़माने में नहीं होते थे तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट भी बहुत ज़्यादा था, बच्चों की मृत्यु दर भी बहुत ज़्यादा थी, तो कुछ तरह से ऐसे करके हमने कुछ बहुत हद तक इसको कंट्रोल किया है।
जी। जी।
तो ऐसा नहीं है कि आप अगर काम करेंगे तो आपकी जो नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी, ये कोई आ, ऐसा नहीं है।
क्योंकि गांव में अक्सर यही कहा जाता था कि तुम पोछा लगाओ और इस तरीके की एक्टिविटीज करो।
नहीं नहीं, वो मैंने आपको बताया ना, वो करना चाहिए।
जी।
उसमें आपको जब नॉर्मल डिलीवरी होगी आपकी तो आपको सहयोग मिलेगा उसमें करने में कि आप उसको, उस पीड़ा को, उस दर्द को आराम से सह पाएंगे, उसमें आपको मदद मिलेगी।
जी। तो मतलब ये कह सकते हैं कि जो फिजिकल हेल्थ है वो मतलब हेल्प करेगी हमें नॉर्मल डिलीवरी के लिए और सिजेरियन से हमें बचा सकती है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
अब ये भी हम देखते हैं कि जो मदर्स में कई ऐसी बीमारियां होती हैं, जैसे थायराइड को आप सबसे पहले देखें, क्योंकि थायराइड का रेट जो है बहुत ज़्यादा रेट वो बहुत बढ़ा हुआ है, ग्राफ उसका बहुत ज़्यादा ऊपर है। तो थायराइड की बीमारी क्या ऐसी है जो बच्चों में भी आने लगती है? क्योंकि हम देखते हैं कि बाय बर्थ बच्चों में थायराइड की बीमारी आ रही है।
हाँ, बाय बर्थ भी होती है ये, बाय बर्थ भी होती है थायराइड की बीमारी बच्चों में, पर ऐसा नहीं है कि ये ऐसे ट्रांसमिट हो रही है मदर से बच्चे में, है ना।
जी।
ये तो अनुमान ऐसे ऐसे नहीं है कि आपको है तो आपके बच्चे को भी होगी, इस तरह से नहीं है, पर हाँ कंजेनाइटली आती है थायराइड की बीमारी।
जी। जी। अब हम बात करें कि जो लेडीज़ हैं उन्हें पता कैसे चले कि वो प्रेग्नेंट हो रही हैं, क्योंकि अक्सर लेडीज़ होती हैं उनके जो पीरियड्स होते हैं वो मिस हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देती है, ना किसी डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लेती हैं, वो नॉर्मल अपने तरीके से उसको हैंडल कर लेती है। फिर आगे जब Pregnancy बढ़ जाती है या फिर वो अनवांटेड प्रेगनेंसी होती है तो उन्हें दिक्कत होती है, तो कैसे पता लगे वो क्या क्या करें ऐसा?
देखिए, वैसे तो आजकल ना इस आजकल ये वाली जानकारी शायद सभी को होती है, लेकिन फिर भी अगर आपने मिस करा है आपका पीरियड, आपने मिस करा है पीरियड, आपका पीरियड नहीं आया है, तो आप एक प्रेगनेंसी टेस्ट किट मिलती है जो हर दुकान पर, हर केमिस्ट की दुकान पर आपको मिल जाती है।
जी। जो आ, सबसे जी। जी जी। जी।
आप वो लाकर टेस्ट कर सकते हैं और उसको देख सकते हैं कि आप दो लाइन आ रही हैं तो आप प्रेग्नेंट हैं, है ना। लेकिन कभी-कभी पीरियड्स का नहीं आना ज़रूरी नहीं है कि आपको प्रेगनेंसी ही हो, है ना। तो अगर आप, आपको डॉक्टर से, डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी चाहिए, वहाँ जाकर मिलना चाहिए, क्योंकि खाली पीरियड्स नहीं आना ये शो नहीं करता आपको प्रेगनेंसी, आपको कुछ और भी हो सकता है।
जी। जी।
पर आप घर में टेस्ट कर सकते हैं जो बहुत आसान होता है। सुबह मॉर्निंग सैंपल ले लें अपना और उसमें डाल दें, एक स्लाइड जैसे एक, एक स्ट्रिप जैसी होती है उस पर डालकर देख लें, दो लाइन्स आ रही हैं तो आप प्रेग्नेंट हैं, सिंगल लाइन है तो आप नॉन प्रेग्नेंट हैं, और फिर तुरंत अपनी डॉक्टर से सलाह लें।
जी। जी। डॉक्टर भारती, अब हम बात करें जैसे लेडीज़ अगर प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में उन्हें क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, क्या उन्हें क्योर करना चाहिए, किससे उन्हें क्योर रहना चाहिए, क्या करना चाहिए?
देखिए, उनको सबसे पहले तो अपने डॉक्टर से ही मिलना चाहिए, उनसे सलाह करनी चाहिए कि उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है। सेंटर पे जहाँ भी जा रही हैं वो वहाँ पर जाएं और वो एक फोलिक एसिड की टैबलेट होती है, वो ज़रूर उसका सेवन करें पूरे तीन महीने।
जी।
फोलिक एसिड की टैबलेट बच्चों में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स को प्रिवेंट करती है, ठीक है। प्लस उनको एक पता चलता है कि अगर वो जाती हैं कि आ, उनके पेट में एक अल्ट्रासाउंड कराती हैं तो पता चलता है कि दो बच्चे हैं, एक बच्चा है, बच्चे की धड़कन आई है कि नहीं आई है, सब कुछ ठीक चल रहा है, तो एक अल्ट्रासाउंड भी होना चाहिए। प्लस उससे क्या होता है, डेट्स भी कंफर्म, कंफर्म होती हैं पहले अल्ट्रासाउंड से, जो पहले आपके पहले तिमाही में होता है, तो उससे पता चल जाता है डेट्स फिक्स कि आपका बच्चा कौन सी डेट को हो सकता है, मतलब एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी पता चलती है।
जी।
वो ज़रूरी नहीं है कि उसी दिन आपका बच्चा होगा, पर हाँ एक एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी आप पहले अल्ट्रासाउंड जो पहली तिमाही में कराते हैं उससे बहुत क्लियर हो जाता है।
जी। जी।
प्लस आपके अंदर हाई रिस्क वो स्क्रीनिंग हो जाती है कि आप हाई रिस्क प्रेगनेंसी तो नहीं है, आपकी पुरानी हिस्ट्री से पता चल जाता है डॉक्टर को कि आपके पहले कितने अबॉर्शंस हुए हैं, क्या हुआ है, क्या उसको आपको और कुछ मेडिसिन देनी है, कोई हार्मोन्स के सपोर्ट देने हैं, क्या है। तो ये पहली प्रेगनेंसी पहले, पहले तीन महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
जी।
प्लस आपको एक टेटनस की सुई लगती है। तो पहले ज़माने में टेटनस लगता था, टीटी लगता था, लेकिन अब क्योंकि डिफ्थीरिया के आउटब्रेक्स इतने होने लगे तो गवर्नमेंट ने अब टीडी लगाना शुरू कर दिया है जो डिफ्थीरिया को भी कवर करता है।
जी। जी, बिल्कुल।
तो आइडली हमें अब टीडी लगाना चाहिए अपने पेशेंट्स को पहली तिमाही में।
जी। जी डॉक्टर, अब हम बात कर रहे हैं कि जैसे कि जो गवर्नमेंट है उसकी तरफ से आयरन की टैबलेट्स दी जाती हैं, तो लेडीज़ को ये नहीं पता होता है, वो ले तो आती हैं घर पर वो टैबलेट्स को, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता है कि कितनी मात्रा में वो लेनी है या उन्हें किस तरीके से उसे लेना चाहिए, क्योंकि कितनी उनके बॉडी में आयरन की ज़रूरत है।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, ऐसा होता है कि अगर गवर्नमेंट से लेकर आ रही हैं तो ज़्यादातर गवर्नमेंट जो है वो 180 गोली देती है, है ना।
जी।
तो आयरन लेना इसलिए भी ज़रूरी है कि सारा कुछ जो मैंने इतने सालों में अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि अगर आपका खून पूरा है, मतलब आपको एनीमिया नहीं है, ग्यारह, ग्यारह से ऊपर आपका हीमोग्लोबिन है अगर, जो नहीं होता है अमूमन तौर पे औरतों में, तो वो हमारे देश में, तो अगर आपका पूरा खून है, आपका एच बी बिल्कुल ठीक है, तो मैं शर्तिया कह सकती हूँ आपको कुछ नहीं होगा प्रेगनेंसी में, आपको बचा लिया जाएगा चाहे कोई भी कॉम्प्लिकेशन हो।
जी। जी।
खून, खून इतना ज़रूरी है आपके अंदर, तो ये एक छोटी सी गोली से दूर किया जा सकता है। रोज़ की एक गोली खानी है, हंड्रेड मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन होता है, फोलिक एसिड होता है उसके अंदर, I F A की गोली बोलते हैं इसको, ये रोज़ खानी है।
जी।
अगर आपका ग्यारह है तो एक गोली रोज़ खानी है, ये तीन माह के बाद शुरू करते हैं, छः महीने तक खाते हैं और उसके बाद भी छः महीने खानी चाहिए बच्चा होने के बाद भी, जिससे वो पूरा आपका स्टोर हो जाए, पूरा जो आयरन का स्टोर है वो कंप्लीट हो जाए नेक्स्ट प्रेगनेंसी के लिए, है ना।
जी। जी।
अगर आपके ग्यारह से कम होता है तो हम, हम हिदायत देते हैं कि आप सुबह शाम वो गोली खाएं, जिससे तो वो तीन सौ, उसकी मात्रा तीन सौ साठ हो जाती है।
जी।
लेकिन हमारे देश में सौ गोली भी कोई खा लेना, उसकी भी दर कम से इतनी है, करीब बारह परसेंट से कम लोग ही सौ गोली भी खा पाते हैं, जो रूरल और उसमें अगर हम कैलकुलेट करें।
जी। जी। अ, अब हम डॉक्टर बात करें सेकेंड ट्राइमेस्टर की। सेकेंड ट्राइमेस्टर में अ, कुछ महिलाओं का ये मानना होता है कि हमने अ, पहले जांच करा चुके हैं तो अब इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, हम इतने में ही मैनेज कर लेंगे। मतलब वो इलिटरेसी समझे उसको या कुछ भी कह सकते हैं, क्योंकि वो जांच करने से बचती नजर आती है। और ज़्यादातर जो ये रेट है वो गांव की महिलाओं में जो इलिटरेसी जहाँ पर सबसे ज़्यादा है वहाँ पर देखने को मिलती है। तो क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए, उन्हें जांच करवानी चाहिए, नहीं करवानी चाहिए, और क्या सेकेंड ट्राइमेस्टर में जांच करवाने के फायदे हैं?
देखिए, पहली बात का तो मैं ये जवाब दूंगी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर में क्यों जांच करानी चाहिए।
जी।
तो उसके लिए इसलिए ज़रूरी है कि उस समय पे आपका एक अल्ट्रासाउंड होता है जो कि इतना इम्पोर्टेंट होता है, जिसको लेवल टू अल्ट्रासाउंड बोलते हैं।
ओके।
जब ये लेवल टू अल्ट्रासाउंड क्या करता है, ये बताता है आपके बच्चे में कोई खराबी तो नहीं है, कोई बनावटी कोई खराबी तो नहीं है और आप प्रेगनेंसी को कंटिन्यू किए जा रहे हैं, है ना।
जी। जी।
दूसरी बात, प्लेसेंटा कहाँ है आपका? प्लेसेंटा जिसे अंबरबेल बोलते हैं आम लैंग्वेज में, तो वो प्लेसेंटा कहाँ है, ऊपर है, नीचे है, साइड में है, कहाँ पर है, तो वो हमें पता बहुत, पता होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जचकी के वक्त प्लेसेंटा अगर नीचे होता है तो ब्लीडिंग इतनी ज़्यादा होती है कि माँ की मृत्यु भी हो सकती है, तो उसका हमें ध्यान रखना होता है।
जी।
अगर हमें नहीं पता होगा तो हम कैसे करेंगे। और दूसरी बात ये होती है कि अब आए कैसे वो हमारे पास, है ना।
जी, जी।
तो आने के लिए हमें उन्हें समझाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि देखिए उनके सपोर्ट सिस्टम जो उनके घर वाले हैं उनसे बैठक करनी पड़ेगी, है कि नहीं।
जी।
उनको भी हमेशा बुलाना पड़ेगा अपने पास कि उनके पति आए या जो उनका ध्यान रखते हैं वो वहाँ पर आएँ, बैठें, हम उनसे बात करें, उन्हें समझाएं कि आपको आना है चेकअप के लिए जब भी आपकी डॉक्टर बुलाएगी, तो उसको समझाना पड़ेगा सारी चीज़ें।
जी।
प्लस इसलिए कि जब भी, भी वो आएगी आप उसको पोषण के बारे में बताएंगे कि खाना क्या-क्या खाना है, उसको हरी सब्जियों का सेवन करना है, आयरन युक्त जो भी लोह पदार्थ हैं जिनसे बढ़ेंगे वो चीज़ें खानी है। तो आप हर बार उसको एक रिवाइज़ कराते हैं। प्लस हर बार उसका बीपी चेक करते हैं, उसका हीमोग्लोबिन चेक करते हैं, उसका यूरिन चेक करते हैं और वेट चेक करते हैं।
जी।
वेट बढ़ रहा है कि नहीं, ठीक से कम बढ़ रहा है तो फिर उसे हमें हायर सेंटर भेजना है या उसे हमें समझाना है कि अब इसके लिए उसे क्या-क्या करना है, यानी कि बच्चे को दिक्कत हो रही है, क्यों वेट कम हो रहा है, या तो माँ को कुछ दिक्कत है या बच्चे का वजन नहीं बढ़ रहा है।
जी।
दूसरी बात, उसका हीमोग्लोबिन कितना, उससे हमें आइडिया लगता है क्या गोलियां फ़ायदा करेंगी या हमें उसे इंजेक्शन्स भी देने हैं, तो वो हम जान पाते हैं।
जी।
प्लस बीपी हमें पता चलता है कहीं अभी उसको बीपी तो नहीं बढ़ रहा है। बीपी से देखिए बहुत दिक्कत होती है, क्या-क्या परेशानियां होती हैं कि बीपी से दौरे पड़ने लग जाते हैं औरतों को, जिससे उनकी मृत्यु भी हो सकती है, ब्लड भी टूटने लग जाता है जिससे उनकी मृत्यु भी हो सकती है और बच्चे की भी मृत्यु दर बढ़ती है इसकी वजह से।
जी। डॉक्टर हम क्या कह सकते हैं कि जो उन बच्चों में जैसे कि मदर में जो बीमारियां हैं वो ट्रांसफ़र हो जाती हैं?
हाँ हाँ, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो मदर में ट्रांसफ़र होती हैं, पर ऐसा मदर से बच्चे में ट्रांसफ़र होती हैं, पर ऐसा हर बीमारी के लिए नहीं है।
जी।
उसके लिए हम कभी बैठ के अलग से बात करेंगे।
जी जी। अब हम बात करें कि जो एंडिंग टाइम होता है, डिलीवर टाइम जब होता है तो मदर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा क्योर हो जाती है, एक्स्ट्रा केयर अपनी करने लगती हैं कि ये मत करें, और क्योंकि वो बहुत ज़्यादा परेशान भी होने लगती है, उनका जो वेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उन्हें एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत अकॉर्डिंग टू डॉक्टर होती है। लेकिन जो महिलाएं उनके घर में होती हैं वो बोलती हैं कि नॉर्मल रहो, ऐसा कुछ नहीं होगा, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से उसको ट्रीट करती है। क्या एक्स्ट्रा केयर की उस वक्त ज़रूरत होती है या फिर सिर्फ एक मिथ है?
देखिए, एक्स्ट्रा केयर की सच में बहुत ज़रूरत होती है।
जी।
एक तो हो गई आपकी फैमिली, उसको बहुत सपोर्ट करना पड़ेगा आपको।
ओके। जी।
आप एक औरत कितनी डरी हुई होती है, अगर उसकी पहली प्रेगनेंसी है तो उसको कितना डर लग रहा होता है, वो जानती नहीं है इसके बारे में क्या होता है क्या नहीं होता है। अच्छा लगता है लोगों के साथ बैठ के बात करनी चाहिए, वो अपने एक्सपीरियंसेस बताते हैं, सब कुछ करते हैं, पर वो अपना बता रहे हैं ना। आपको डॉक्टर से मिलके ये फ़ायदा होता है कि ठीक है उन्होंने आपको समझाया, प्लस आप डॉक्टर से अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, बहुत सी चीज़ें होंगी वो आपको बताएंगी ऐसा करना चाहिए, खाना चाहिए, प्लस आप उससे मिलते हैं बार बार, तो लास्ट में बच्चे की धड़कन कितनी चल रही है वो कैसे पता चलेगी आपको घर पे, है ना।
जी।
बच्चे आप आएंगे, बच्चे का चेकअप होगा, बच्चे की ग्रोथ कितनी हो रही है लास्ट में पता होना चाहिए, पानी तो सूख नहीं रहा है पेट में, कोई और बात तो नहीं हो रही है, ब्लीडिंग की कोई समस्या तो नहीं है, सफ़ेद पानी तो बहुत ज़्यादा नहीं आ रहा है, किस तरह की दिक्कत है, आपकी हेल्थ में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपकी एक हीमोग्लोबिन सीबीसी करा लिया, उससे पता चल रहा है कि प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या-क्या दिक्कतें हैं उसको हम निवारण किया जा सकता है, आपका बीपी चेक होगा।
जी। जी।
मतलब हर बार आप जब भी जाएंगे आप समझ लीजिए कि एक तरह से आपको एक सेफ्टी चेक मिल रहा है कि आप ठीक हैं, आप अपने घर जा सकती हैं।
जी।
तो कितना इम्पोर्टेंट है।
जी।
प्लस बच्चे के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, हमारा बच्चा कैसे ग्रो हो रहा है, आप घर पे कैसे पता करेंगी कि उसकी कैसे ग्रोथ हो रही है, क्या चीज़ हो रही है, तो ये बहुत ज़रूरी है।
जी। जी। जी डॉक्टर भारती, अब हम ये बात करें कि जो प्रीमैच्योर डिलीवरी आजकल बहुत ज़्यादा इसका ग्राफ बढ़ गया है, उन जो मदर्स होती है उनमें ये डर होता है कि क्या हमारा बेबी आगे सरवाइव कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, और उनके जो परिजन होते हैं उनमें भी ये डर बना रहता है कि प्रीमैच्योर बेबी हुआ है, सेवन मंथ में जो सबसे ज़्यादा ग्राफ रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है या बच्चा जो है वो आगे सर्वाइव कर पाएगा या नहीं कर पाता है?
हम्म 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 नहीं देखिए, ये तो डिपेंड करता है ना प्रीमेच्योर डिलीवरी कैसे क्या हो रही है, ठीक है, और कौन से सेटअप पे हो रही है, है ना, जहाँ पर नर्सरी की कैसी सुविधा है, नर्सरी सेटअप कैसा है, है ना।
जी।
तो एक जब आप ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको किसी वजह से इसकी प्रीमेच्योर डिलीवरी करानी पड़ रही है, वो रीज़न पे डिपेंड करता है।
डॉक्टर भारती, इसका रीजन क्या है, क्यों इतनी ज्यादा ये रेट बढ़ रही है प्रीमैच्योर डिलीवरी की?
देखिए, प्रीमेच्योर डिलीवरी का ऐसा है कि अभी आपको कोई प्रीमेच्योर डिलीवरी होती क्यों है, ये इसका एक तो ये है कि नेचुरली आपके लेबर पेन्स आए और आपकी डिलीवरी हो गई, है ना।
जी।
तो लेबर पेन्स कभी-कभी इसलिए आ जाते हैं कि किसी को कोई इन्फेक्शन हो गया, है ना, पेशाब में इन्फेक्शन हो गया, आपको बुखार तेज़ आ गया या कोई रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो गया, किसी तरह का हो गया, तो उससे पेन्स आ जाते हैं।
जी।
कभी भी आपकी बॉडी में इन्फेक्शन होगा तो पेन आने की पेन जल्दी आ जाते हैं, तो उसकी वजह से होती है। दूसरी चीज़ ये है कि बच्चे में कोई ऐसी चीज़ है, बच्चे की धड़कन कम हो रही है या बच्चे का वजन नहीं बढ़ रहा है, अगर हम उसे पेट में छोड़ देंगे तो बच्चे की डेथ हो सकती है, डॉक्टर को ऐसा लगता है, या पानी बहुत ज़्यादा कम हो गया है तो बच्चे को निकाल लेती है पहले से और वो बच्चे को नर्सरी में एडमिट करके उसका इलाज हो सकता है। क्योंकि बच्चा भी एक गायनेकोलॉजिस्ट के पास दो मरीज़ होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो ही खाली उसको देख रही है जच्चा को, उसके जो पेट में बच्चा है वो भी उसका एक पेशेंट है, तो अगर उसको कोई दिक्कत हो रही है तो उसको निकाल के उसका ट्रीटमेंट उसको कराना बहुत ज़रूरी है, तो तभी हो सकता है जब उसको वो बाहर निकाल सके, है ना।
जी। जी, जी। उसको भी ध्यान में रखना पड़ता है।
तो एक ये रीज़न होता है। कई बार मल्टीपल प्रेगनेंसी होती है, दो बच्चे हैं पेट में, है ना, तो वो भी प्रीमेच्योर डिलीवरी का कारण होता है।
जी, जी।
तो बहुत सारे कारण होते हैं, कभी हमें खुद ही करना पड़ता है, जैसे मैंने आपको बताया कि पानी कम हो रहा है, बीपी बढ़ रहा है, डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ में अचानक से बच्चे की डेथ हो जाती है सडन, पता भी नहीं चलता, अभी ठीक है थोड़ी देर में ख़त्म हो गया शुगर्स के ऊपर नीचे होने से। तो कई बार डॉक्टर्स उसको टाइमली सोचती हैं कि अब बच्चा पूरा हो गया, टाइम पे इसको बाहर निकालें जिससे सेव हो सके, हो सके।
जी।
तो बहुत सारे कारण होते हैं इसके।
डॉक्टर भारती, अब हमारे दर्शकों को कुछ ऐसे टिप्स दीजिए जो मदर उनको फॉलो कर सके और उन्हें इन जो प्रॉब्लम्स हैं और कुछ जो मिथ हैं उनके जो क्लियर हुए आज, वो अपने आ, इस प्रोग्राम को देखकर फॉलो कर सके अपनी लाइफ में और अपनी प्रेगनेंसी को हेल्दी बना सके।
देखो, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो यही है कि भैया आप कम से कम चार बार ज़रूर आएँ, डॉक्टर को दिखाएं, है ना।
जी।
वैसे तो कम से कम आपको पहले तीन महीने में तो आपको हर महीने, पहले सात महीने में आपको हर महीने आना होता है, आठवें महीने में आपको दो बार डॉक्टर से मिलना होता है और नौवें महीने में आपको चार बार विजिट करनी होती है। ये आप याद रखिए, ये उनके लिए है कि पूरे नौ महीने में चार बार, जो बिल्कुल बेचारी इतने रिमोट एरिया में रहती हैं कि आ नहीं सकती।
जी।
प्लस दूसरी, आप प्लीज़ प्लीज़ आयरन की गोली ज़रूर खाइए।
कोई बच्चा काला नहीं होगा आपको आयरन खाने से। आपको कुछ तकलीफ हो सकती है कि आयरन की गोली खाने से उल्टी आती है, नौजिया होता है, अजीब फील होता है, लेकिन वो धीरे धीरे उसके साइड इफ़ेक्ट्स ख़त्म हो जाते हैं।
जी।
ऐसा नहीं है, खाते रहिए। आयरन एक आपके लिए जीवन जीवन देने वाली गोली है। अगर आपको उसको नियमित रूप से खाएंगे, मैं शर्तिया कह सकती हूँ आपको प्रेगनेंसी में कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादातर कॉम्प्लिकेशन एनीमिया की वजह से होती है।
जी।
तो हमें बेसिकली ध्यान रखना है कि हम अपना खून पूरा ऊपर रखें, ढंग से रखें, नियमित रूप से वॉक करिए, अच्छा पोषण खाइए, अच्छा खाना खाइए।
जी। जी।
आप कहेंगे डाइटिशियन से मिलिए, तो मैं हर हमारी जो रूरल एरियाज़ में महिलाएं वो किस डाइटिशियन के पास जाएंगी और कौन उनको खाना बना कर देगा। तो बेसिकली मैं उनसे ये कहती हूँ, एक थाली लो, थाली में तुम्हारा खाना ऐसा हो जो हर रंग का, हर रंग का उसमें खाना होना चाहिए, लाल, हरा, पीला, सब कुछ।
जी।
अगर हर रंग का खाना उसमें अवेलेबल है तो पूरी बैलेंस डाइट हो गई आपकी।
जी।
जो भी आसपास के लोकल आपका फूड है जो इजीली अवेलेबल है वो खाएं। कोई पैसा बर्बाद करने की इसमें ज़रूरत नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत। प्लस ये तय कर लें कि कौन से हॉस्पिटल में आप जाएंगी, वो आपके घर से कितनी दूर है और क्या है, कैसे ट्रांसपोर्टेशन की कैसे व्यवस्था होगी, वो आप पता करके रखें।
जी।
तो कभी भी मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी आपको प्रेगनेंसी में।
जी। क्योंकि अ, अक्सर हम देखते हैं कि जो आयरन की टैबलेट्स होती है, मैं अ, खुद अपना पर्सनल बताऊं कि कई लेडीज़ को मैं देखती हूँ, अ, जो पेशेंट्स होते हैं वो आयरन की टैबलेट्स को बिल्कुल साइड कर देते हैं कि इनकी क्या ज़रूरत है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से मिलती हैं, वो इतना ज़्यादा उसको, अ, ध्यान नहीं रखती हैं।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
वो बोलती है कि ये तो एक्स्ट्राज में टैबलेट है, इनको साइड ही रखने दो, तो उनका उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल, प्लीज़ मेरी आप सबसे निवेदन है, बस हर, मेरे ख्याल से हर ऑब्स्टेट्रिशियन जो भी सुन रही हैं या जो भी जहाँ भी बैठी हैं, आप किसी के पास भी जाएंगी वो बस एक ही, एक ही बात बोलती है, आपका खून पूरा होना चाहिए, इससे आयरन की गोली खाइए। कैल-, एक बात मैं और जोर देना चाहूँगी कि आयरन के साथ कैल्शियम की गोलियाँ भी आपको खानी होती हैं।
जी बिल्कुल।
उन दोनों में प्लीज़ दो घंटे का, चार घंटे का आपको समय देना होता है। इकट्ठी गोलियां मत खाइए, वरना आयरन का अब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं होता है। इसे दोनों को अलग-अलग टाइम पे खाइए, उसको रात को खाते तो उसको सुबह खाइए, ऐसे करके खाइए। और आयरन की गोली हमेशा नींबू पानी से लीजिए, जो खट्टे पदार्थ होते हैं उनसे लीजिए, उससे उसका एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है।
जी डॉक्टर भारती आप जी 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 बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर भारती आपका, क्योंकि आपने जो अभी मिथ्स क्लियर किए, क्योंकि बहुत सारी लेडीज़ होती हैं अपनी प्रेगनेंसी में वो फॉलो नहीं करती हैं और मिथ्स के अकॉर्डिंग अपनी फैमिली जो ग्रैंड मदर होती हैं और उनकी मदर होती हैं उनको वो फॉलो करती हैं और वो फिर आगे जाकर परेशानी में फंस जाती है।
और दूध के साथ मत लीजिए आयरन, प्लीज़ दूध से मत लीजिए।
तो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर भारती अपनी जो हेल्थी लाइफ है उसको बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाएं और प्रेगनेंसी को और ज़्यादा हेल्दी करें, क्योंकि अगर आप जांच नहीं करवाएंगी तो आपको इससे परेशानी हो सकती है। और अपनी एक्स्ट्रा केयर ज़रूर करें, क्योंकि प्रेगनेंसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसी भी लेडी के लिए। तो आज हमारे विशेष कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।